दर्शक गाण, शोता गाण, भाई और बैनों, मात्री सक्तिकों नमन्थ, खास, विशेश, मन मोहग, जीवन को उपदेश देने वाला, जीवन की दिशा को बदलने वाला, जीवन का कल्यान करने वाला कारिक्रम में, आपका हाद दिक स्वागत अभिनंदन सत्कार है, अवनत्ती से उनत्ती की और जाना, जहम नीचे गिर चुके हैं तो उपर की और बढ़ना, ये सब करने के हमारा एक साधना का विशेस विशे है कि ध्यान क्यों करें हमारी भारतिय संस्कृती में ध्यान को सबसे उंचा इस्तान दिया गया है और जितने भी भारत में धर्म दर्शन में भारत में नहीं प्राच्च और पाश्चाती eastern और western civilization के अंदर जितने भी religions है जितने भी philosophies है उन्होंने ध्यान को सबसे उंचा इस्तान दिया है क्योंकि ध्यान वह अवस्ता है जो की सीधा हमें हमारे अस्तित्व हमारे स्वरूप की तरफ लाता है यानि ध्यान के माद्यम से हम सीधे अपने आप के अंदर विलीन होते हैं हम अपना self-realization करते हैं हम अपना introspection करते हैं हम अपना स्वयम का निरिक्शन करते हैं हम स्वयम के अस्तित्व के बारे में जानकारी करते हैं और ध्यान सिर्फ भीतरी जगत में ही होता है बाहर का जो ध्यान होता है वो लोकिक ध्यान होता है आज मैं जो बात करूँगा आपकसो वो बीतरी ध्यान की बात करूँगा वैसे ध्यान के बिना इस दुनिया में कोई कारे नहीं होता है अगर हम पहले लोकिक ध्यान की बात करें तो मैं बताना चाहता हूँ का हम ड्राइविंग कर रहे हैं और ड्राइविंग केंदर अमने ध्यान नहीं दिया कि गाड़ी को left में रखना है या right में रखना है या मोडना है या मोडने किसमें light नहीं दिखाई direction नहीं दिखाया तो किया इस्तति होती है आप भली भाती जान सकते हैं और कोई भी गरेनी अगर भोजन पका रही है और आज के उपर उसने कोई चीज रख़ख की है अगर वो पूरी अगनी का ध्यान ना रखे तो क्या हिस्ती हो सकती है एक गाड़ी का ड्राइवर है ट्रेन का ड्राइवर जो है directions का ये सारे चीजों का वो ध्यान नहीं देता है रहे इग्नोर कर देता है तो क्या इस्तती बन सकती है भाई और बैनो इस्तती विक्ट हो सकती है इसलिए ध्यान एक ऐसी चीज है कि उसके बिना हमारा ना तो लोकिक जगत का कोई कारी हो सकता है और बीतरी जगत का भी कारी नहीं हो सकता है क्योंकि बीतरी जगत के अंदर जाने के लिए हमें ध्यान के बारे में बताएंगे कि बीतरी जगत के अंदर ध्यान क्यों आफशक है और आज ये बताएंगे कि ध्यान क्यों किया जाना चाहिए वैसे तो भार के लोगी जगत पर ध्यान करने के लिए एक एक सिक्षा एक एक विद्या पर अगर हम निशकष निकाले तो घंटों घंटों पर विवेचन कर सकते हैं लेकिन हमारा विश्य है बीतरी ध्यान से जुड़ा हुआ है तो हम हमें ध्यान क्यों करना चाहिए सबसे पहले भाई और बैनों दर्शक गण सोता गण हमें ये समझना है कि ध्यान किसे कहते हैं ध्यान दो तरह का होता है एक तो आलंबन ध्यान होता है एक निरालंबन ध्यान होता है आलंबन ध्यान के अंदर हम किसी भी वस्तू हमारे किसी भी भगवान हमारे किसी भी देवता या हमारे किसी भी इस्ट के पोटो पर या उसकी मूरती के उपर उसको एक आधार बना कर एक आलमबन बना कर हम हमारे चित वरतियों को सब एक जगे एकागरित करते हैं हमारा जो ध्यान है हमारा जो विचार है इदर उदर ने अपटका करके उस पर्टिकुलर स्थान के उपर हम एकागरिचित होते हैं और हमारे पतंजली जो जिनोंने जो है योग के बारे में कहा है कि योग निरोदो ध्यान मतलब योग सारी हमारी योग की का निरूद करने से हमारा ध्यान होता है तो ध्यान के लिए हमें क्या करना होता है कि सबसे पहले हमें भीतरी जगत के अंदर प्रवेश करना होता है और अच्छा ध्यान करना चाहते हैं तो हमें दो चीजों का पहले ध्यान करना होगा कि हमारा जो शरीर है वो शरीर स्थिर र हो वो सब सरीर के लिए कहा जाता है और ये भी कहा जाता है जे कम्मे सूरा से दम्मे सूरा जो करम के अंदर शूरवीर होता है वही धरम में शूरवीर होता है लेकिन चाहे करम करो चाहे धरम करो दोनों के अंदर शरीर माद्यम होता है इसलिए कोई भी साधना करने के लिए कोई भी अच्छा कारी करने के लिए सरीर को साधना जरूरी है तो हम ध्यान जब करने के लिए जाएंगे तो सबसे पहले हमारा सरीर इस्तिर होना चाहिए शरीर शितिल होना चाहिए उसके लिए कायोत सर किया जाता है कायोत सर के अंदरी आटो सिजेशन दिया जाता है कि पूरा शरीर जो है वो शितिल हो जावे कहीं अकड़न नहीं, कहीं जकड़न नहीं, कहीं तनाव नहीं और सारा सरीर एकड़म शांत और शितिल हो जाता है तब हमारा ध्यान टिकता है और ध्यान का सबसे बड़ा स्योगी होता है हमारा स्वांस होता है स्वांस हम जितना लंबा लेंगे और जितना लंबा खीचेंगे जितना लंबा भीतर जाएगा जितना लंबा बाहर आएगा बाहर गया स्वांस और भीतर गया स्वांस ये पूरा एक सौास कहलाता है इसकी संख्या जितना हम पर मिनट गटाएंगे उतना जो हमारी स्तिरता बढ़ेगी और स्तिरता बढ़ने के साथ साथ में हमारे विचारों की अलपता होगी ध्यान के अंदर विचारों की अलपता होनी चाहिए और जब ध्यान के अंदर हम चले जाते हैं और हमने आलम बन लिया तो हमारी आँखें प्राए बंद रहनी चाहिए और कई बड़े बड़े पहुचे हुए सादक होते हैं खुली आखों से भी करते हैं, अरद खुली आखों से भी करते हैं, लेकिन जो प्रारंब का सादक है, उसको आख बंद रखनी चाहिए, और सरीर जिसमें आराम से बैठ सकता है, उस आसन के अंदर आराम से बैठना चाहिए, और हमारा स्वां सितिल होना चाहिए, ये हमारे प् प्रिक्षा करेंगे प्रिक्षा करता देखना देखना कैसे कि राग द्वेश मुक्त हो करके ग्याता द्रस्टा भाव से देखना हमारे जो भीतर शुद्धात्मा बिराजमाने जो हमारा अस्तित्व है उस अस्तित्व को जानने के लिए उसका ज्यान करने के लिए हम ज्यान क नहीं रूप नहीं गंद नहीं वर्ण नहीं जलती नहीं मरती नहीं करती नहीं किसको रोकती नहीं किसी से रोकती नहीं तो क्या है यह हमारी आत्मा अनंत क्यान वाला है हमारी आत्मा अनंत दर्शन वाला है हमारी आत्मा अनंत शक्ती वाला है और हमारी आत्मा अनंत सुख का धाम है अनंत अनंत का धाम है और चाहे हमारा बहारी जगत हो चाहे भीतरी जगत हो सब दोनों जगत का और पूरा जीवन क्यों न लें प्राणी मातर के जीवन की बात करें हम मुक्ष की अवधारना की बात करें तो हमारा जीवन का लक्ष होता है आनंद उस आनंद की प्राप्ति करने के लिए हम ध्यान करते हैं और ध्यान के माद्यम से आनंद मिलता ध्यान के क्या-क्या लाब है हम बात में बताएंगे पहले हम ये बता रहे हैं कि ध्यान क्यों करना चाहिए और कैसे करना चाहिए ध्यान जो है करने के लिए जो हमें एकागर चित होना चाहिए और एकागर चित हो करके जब हम आते जाते विचार जो हमारे कभी रुखते नहीं है विचार को एक मन जो मन को बहुत चंचल कहा गया है ये चंचल बंदर की तरह है मन के लिए कहा गया है मन लोबी, मन लालची, मन चंचल, मन चोर मन के मतेन चालिये, पलक पलक मन और यानि हमारा मन, मन का अर्थ होता है विचार ये विचार बटकते रहते हैं तो व्यक्ति अस्थिर हो जाता है उसे विचारों को स्थिर करने के लिए विचारों की अल्पता लाने के लिए ध्यान किया जाता है जो विचारों की अल्पता होती है और हम घ्याता दर्ष्टा भाव में रहते हैं तो हमारी प्रतिकिरिया विरती हो जाती है हम किसी चीज़ के अंदर प्रतिकिरिया नहीं करते हैं ये दुख क्यों आता है दुख आता है प्रतिकिरिया करने से ये अच्छा है ये बुरा है लाब के अंदर जो है खुश हो जाता है वक्ती और हानी के अंदर दुखी हो जाता है आदर के अंदर फूल करके कुपा हो जात तो वो क्रोधित हो जाता है, रागवेश जो है भर जाता है, तो रागवेश रहीत होकर के हमें ग्याता दरस्टा भाव से देखना ये ध्यान का उद्धिश्य है और इसी लिए ध्यान किया जाना चाहिए. अब भाई और बैनों दर्शकन सोतागन हम ये थोड़ा देखें कि ध्यान करने की लाब क्या है सबसे पहले हम लाब ले देते हैं कि ध्यान करने से हमारे दिमाग के अंदर जो उथल पुथल मची हुई होती है हमारे टेंशन होता है वो टेंशन का वीशरजन हो जाता है कितना ही बड़ा से बड़ा व्यक्ति को टेंशन हो उसका कायोत सर की अवस्ता में है श्वास शितिल है और वो ध्यान एकागरता से ध्यान करता है तो सब परकार का टेंशन गाइब हो जाता है और एक आनंद का दरिया उसको दिखने लगता है आनंद का सुरोत फूर जाता है तो ध्यान करने का सबसे बड़ा लाब ये है कि तनाव मुक्ति और दूसरा बड़ा लाब ये है आनंद की प्राप्ति हमारे जीवन का उद्धिश्य आनंद प्राप्त करना है तो आनंद प्राप्त करने के लिए हम ध्यान करते है ध्यान का तीसरा लाब है सुरूप की प्राप्ति हमें अपने खोज करनी है कि मेरा सुरूप क्या है दर्शन का प्राप्त कहां से होता है दर्शन ये कहता है कि तुम तिन प्रशन अपने आप से करो कि मैं कौन हूँ, मैं कहां से आया हूँ और मुझे कहां जाना है तिन जब प्रशन आप अपने आप से शांद बाव से पूछेंगे तो आपको जीवन की दिशा मिलेगी कि आपको क्या करना है जीवन का उद्धिश्य है किसलिए इस जीवन के अंदर आए हो जीवन की दिशा क्या है वो दिशा हमें अपने आप इस तीन प्रशनों में समाई थे और जब ये प्रशन हमारे अंदर जागरित होते है वहाँ से दर्शन प्रारंब होता है और वहाँ से हमारे जीवन निर्मान की प्रकिरिया चालू होती है हमारे एक लक्षे बनता है कि हमें क्या करना है ये सबसे बड़ा ध्यान का लाब होता है अब ध्यान करने से क्या एक लाब होता है रशायन का परिवर्तन होता है हमारे भीतर भाईयों और बैनों प्रतिक्षन रशायन बनते रहते हैं इनको हम एंडोक्राइन ग्लेंड्स कहते हैं इन ग्लेंड्स के अंदर रशायन बदलते हैं हमारे भीतर के जैसा करम शरीर होता है अच्छे या बुरे विचार आते हैं उसका रूपान तरण हमारे आवचेतन मन में होता है आवचतन मन को हम तेज़श शरी कहते है और इसको लेशिया का जाता है ये बहुत बड़ी फैक्ट्री है हमारे बीतर जगत के अंदर जो आवचेतन मन है तीन तरह के मन है चेतन मन है हमारे इस तूल सरी के उपर काम करता है वह सोचता है बूत की जो है कल्पना की बूत की जो है वह समर्थी करता है वहुशी की कल्पना करता है वरतमान का चिंतन करता है और उसके बात में अवचेतन मन है उसमें सारा रूपांत्रन होता है कोई भी व्यक्ती बदलना चाहता है कोई भी व्यक्ती अवधान पुराने रिशी मुनी जो है न एक बास्वामी विवेकानन्द को लीजी स्वामी का विवेकानन्द के लिए कहा जाता है कि वो किसी पुस्तक को एक बार दद्चित हो करके पढ़ लेते थे तो उनकी इतनी एक आगरता थी कि वो पूरी पुस्तक उनको याद हो जाती थी फिर कोई भी कुछ से प्रश्ण कहता था तो बता देता थी फला पुस्तक है फला पेज पर ये संटेस लिखा हुआ है इसको अवधान प्रिकिरिया करते हैं ये अवधान की प्रिकिरिया अवचेतन मन में होती है हमारे रिशी मात्मा लोग जो है वो सादक लोग होते हैं उनकी जबान फलती है वो कहां से आता है वो अवचेतन मन से आता है वो अभ्यास करते हैं साधना करते हैं और अपने एक सरीर को ये एक आध्यात्मिक लेबरेटरी बनाते हैं उस लेबरेटरी के अंदर से जो है ये सारा रूपांतन की प्रिकिरिया अवचेतन मन में होती है तो हमार ध्यान हमें अवचेतन मन तक ले जाता है और वहाँ पर रूपांतरन करता है और तीसरा होता है अचेतन मन अचेतन मन है वो एक हमारा गोडाउन है एक वेर हाउस है हमारी जितनी भी कल्पना है हमारी जितने भी कर्म है किस किस जीवन के इंदर हमने कौन-कौन सा अच्छा बुरा कर्म किया है, पुन्य किया है, पाप किया है, उसका वेर हाऊस है, उसका स्टोर हाऊस है, और जब समय आता है, तो कर्म उदे में आते हैं, और फिर उसका उदे में आकर के, उसका रूपांतरन जो है, लेशिया के माद्यम से, इस हमारे अव उसी क्षणों के अंदर काड़ जाता है क्यों कि ध्यान के माद्यम से हम हमारे स्वरूप को देखना प्रारंब कर देते हैं हमारी आत्मा तक पहुंचने का केवल जरिया ध्यानी है मोक्ष को जाने का केवल जरिया ध्यानी है इसलिए हमारी भारतिय परमपरा के अंदर हमारे भारतिय धरमदर्शनों के अंदर और भारतिय धरमदर्शन नहीं बलकि वेस्टरन शिवलाइजेशन की जो दर्शनों के अंदर भी ध्यान को सर्वोचिस्तान दिया गया है क्यों कि ध्यान सीधा हमें आत्मा के करीब ले जाता है मौक्ष के करीब ले जाता है तो ये बड़ा ध्यान का ये बहुत बड़ा लाब है अब ध्यान तीन तरह के होते हैं पहला ध्यान जो होता है आर्थ ध्यान दूसरा रोद्र ध्यान तेसरा धर्म ध्यान और चोथा होता है शुकल ध्यान अब आप देख लिए कि आर्थ ध्यान क्या होता है कि जब व्यक्ति किसी इस्ट चीज को प्राप्त करना चाता है धन को प्राप्त करना चाता है अपने किसी प्रिय को प्राप्त करना चाता है जो उसको अपनी प्रतिष्टा को प्राप्त करना चाहता है पद को प्राप्त करना चाहता है अच्छी रेंक को प्राप्त करना चाहता है तो प्रतिक्षन उसके दिमाग के दर एक ही चिंतन चलता रहता है कि वो प्रिय व्यक्ति कब आवे वो रेंक कब मिले वो पद प्रतिष करता है और ये विचलन के कारण ही हमारा जो जो हमारे भीतर जो तांता है विचारों का है ये बहुत डिस्टर्ब हो जाता है और इसके अंदर टर्बूलेंस चलू हो जाती है उसके अंदर जो है वो बहुत बड़ी जो है उसके अंदर मतलब हलंचलन पैदा हो जाती आर ध्या रोध्रध्यान इंसक लोग करते हैं कि किसी भी प्राने की हिंसा करना नकारात्मक, छोटे रूप में नकारात्मक बाब रखना प्रानियों को मारना, प्रानियों के इमले, जीवन का हनन करना, किसी का बुरा करना जितनी सारी negativity होती है वो सारी negative रोध्र ध्यान के अंदर आ जाती है और ऐसे व्यक्ति बहुत नकारात्मक होते हैं वो सबका बुरा करने वाले होते हैं उसका result भी उसका बुरा होता है तो ये दोनों इन ध्यान से दूर रहकर कि हम तीसरे ध्यान के अंदर प्रवेश लेवे वो है हमारा धर्म ध्यान होता है धर्म ध्यान का अरती होता है कि हम positivity की हो जाने हैं हमारे जितने जितने भी negative thoughts है जितनी जितनी नेगेटिविटी है इसको हमारे धर्म गरंतों के अंदर पाप कहा गया है उस negativity से दूर रहकर कि उसी negativity को कम करके हम positivity की और बढ़े हैं जितनी जितनी हमारी positivity बढ़ेगी उतनी उतनी हमारी purity बढ़ेगी और जितनी purity बढ़ेगी उतनी उतनी हमारी आत्मा हलकी होगी और हलका होकर हमारा जो हमारे चतुत पुर्स्टार्श का जो लक्ष मुक्ष है उसकी प्राप्ति करने जाए लक्ष का मुक्ष का आर्थ होता है परमानंद की प्राप्ति हमें भाई और बैनों दर्शक गंड सोता गंड इस जनम में कही बार सुख की प्राप्ति होती है की प्राप्ती होती है लेकिन यह temporary आनन्द है क्योंकि हर समयोग के साथ में व्योग जुडा होता है जो ही यह आनन्न की ऑसित्ति स्वापत होती है उसके बाद पुने जो हमारे कस्ट की या दुख की इस्तति प्राप्त हो जाती है कि हमारा उस वक्ती से संयोग हो जाता है वो हमारा पद चला जाता है वो हमारा धन चला जाता है तो वो इस्तती दुख की प्राप्ती होती है लेकिन इन दोनों को एक सा समझना जिसको गीता के निस्तित प्रग्य कहा गया है जिसकों की प्रग्या चक्षु का गया है जो की वक्ती समताधारी होता है वो दोनों को एक सा समझता है यही ध्यान का मुक्य उद्धिश्य है कि हर इस्तती में सम रहना अनुकूलता प्रतिकूलता प्रियता अप्रियता और जो है वो गाली गलोज के अंदर यह हमारी इस्टा के अंदर सब में एक समान रेने की जब इस्तती आ जाती है, दोनों को एक समान समझते हैं, तो हमारे बीतर हलन चलन सब समाप्त हो जाती है, क्योंकि दो के लवत और तीसरा काम होता ही नहीं है, या तो सुख होगा, या दुख होगा, या राग होगा, या द्वेश हो बढ़ते जाते हैं भाई और बेनों दर्शागण शोता गड़ तब प्रशन ये है कि आज का हमने विश्य लिया है कि ध्यान क्यों करे तो एस ध्यान को मैं प्रेजन्ट जुश सिनेरियो है उस सिनेरियों से साथ जोडता हूं कि क्योंकि आखिर ये सारे विशे जो है इस विशे से व्यक्तिगत क्या लाब है हमारे समाज को क्या लाब है मानुता को क्या लाब है एज ये होल सात अरब की जो जनसंग क्या है विश्यों की उसको इस विशे से क्या लाब है वो बताना चाहता हूं तो इसमें सबसे जो छोटी इनिट होती है वो व्यक्ती होती है तो ध्यान के द्वारा व्यक्ती का रूपांतर्ण होता है व्यक्ती बदलता है व्यक्ती बुराई से अच्छाई की और आता है और एक व्यक्ती जब अच्छा बनता है इसका मतलब ही हमारा समाज जो है वो दीरे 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 अच्छाई की और जाता है और एक व्यक्ति जब अच्छाई से बुराई की और जाता है तो हमारा समाज बिगड़ता जाता है इसलिए कहा गया है कि सुद्रे व्यक्ति समाज व्यक्ति से राश्ट्र स्वयम सुद्रेग अगर आप सुधार करना चाहते हो तो व्यक्ति को सुधार हो क्योंकि व्यक्ति इसका घटक है व्यक्ति इसका कंपोनेंट है व्यक्ति इसका यूनिट है और हमारी युग निर्माण योजना में यह कहा गया है कोई किसी को नहीं सुधार सकता है संसार की सबसे बड़ी सेवा है अपना स्वयम का सुधार करना है अगर हर व्यक्ति ध्यान करके अपने आचरन को अच्छा कर लेता है तो वो सुधरावा व्यक्ति कहलाता है तो उसके लिए सारा संसार सुधरावा नजर आएगा और इसी भावना के साथ के अंदर मल्टिप्लिकेशन होते होते समाज सुधरता जाएगा और जो वक्ती बिगडता है तो भावना प्रदूशन फैलाती है हम इतने बड़े बाई ये प्रदूशन की बात कर रहे हैं कि आज कार्बन डाई ऑक्साइड इतनी बढ़ गई है एक आक्सिजम की मातरा कम हो गई है स्वांस नहीं ले सकते हैं और उसके साथ जल का प्रदूशन कहते हैं हम बाईू का प्रदूशन कहते हैं हम प्रत्वी के उपर जो प्रदूशन जो मिट्टी का प्रदूशन कहते हैं सबी के प्रदूशन की बात करते हैं बाई और बैनों दर्शक गंड सोता गंड मैं आज के विशे के माध्यम से ये कहना चाहरा हूं कि सबसे बड़ा जो प्रदूशन है हमारे विचारों का प्रदूशन है मैं एक भाई और बैनों दर्शक गंड सोता गंड एक आपको सटीक उधारन के तोरह बताना चाहता हूं कि एक राजा ने अपने प्रजा को अपनी गाउं की प्रजा को ये कहा गया कहा कि आज पूनुम का दिन है और हमारा जो तालाब है वो एकदम स्वच पानी से दो दिया गया है खाली कर दिया गया है अब इस तालाब को भगवान का अभिशे करने के लिए इस तालाब को दूद से बरना है प्रतेक ना गरेक इसके अंडर एक लोटा दूद डालेगा अब देखिए कि चंदरमा की चांदनी पूनम की तो पहला वेक्ति उसके मन के अंदर क्या व हमारे गाव के निवासी, बाकी सब लोग तो दूड डालेंगे, जब ये दूर भावना उसके बीतर पहले वेक्ति के बीतर आई, और उस तालाब के इंदर उसने दूड की जगे पानी डाल दिया, अब देखिए प्रदूर्शन विचारों का कितना पहलता है, दूसरे वेक्त अच्छे के लिए करें, इसको अच्छे कारी के लिए करें, तो देखा कि ये पानी से बर गया, तो ये विचारों का प्रदूर्शन है, आज भाई और बैनों दर्शक गंड सबसे बुरा क्या हो रहा है कि हमारे में नकारात्मा कहां बर गई है, हमारे या विचारों का प्र तरकीबर नहीं था बीस साल पचीस साल पचास साल आप पीछे जाईए तो आप देखेंगे हर वेक्ती हर एक को सैन करता था अगर मान लो बड़े ने कुछ कह दिया तो छोटा उसको जवाब नहीं देता था लेकिन आज का सिनेरियो क्या है एक छोटे से पोते को बच्चे को दस साल के बच्चे को आपने कोई बात कही तो उसके रियक्शन के अंदर वो दस बाते इतना इंटलिजेंट हो गया है कि उसके reaction के अंदर रस बातें बताएगा और ये सिद्ध करेगा कि आप जो कह रहे हो ये सही नहीं है यानि वो तरक बहुत बढ़ गया तरक नहीं कुछ तरक बढ़ गया है और इस कारण क्या होता है कि हमारे यहां पर जमेले जीवन में चालू हो गए और जहां सेहन सीलता की कमे होती है वहां समवेदन सीलता गड़ती है आज घरों के अंदर प्रेम क्यों गट रहा है क्योंकि त्याग की वरती नहीं है और सेहन सीलता की वरती नहीं है पुराने जमाने के अंदर हर व्यक्ति त्याग की और भोग से त्याग की और अधिक ध्यान देता था नहीं भई घर के अंदर ऐसा नहीं कोई अच्छी चीज आई है तो मैं मेरे हिसे की खाऊं अगर लड़ू उसके अंदर घर के अंदर बीस लड़ू और मेरे हिसे में एक आता है एक की खाऊं उसमें से वो आदा बचाने की कोशिस करता था लेकिन आज क्या नकारात्म का क्या हो गई है अच्छी से अच्छी चीज को मैं मेरा जो ग्रहन करूं दूसरा अपने आप सोचेगा तो ये स्वार्त की वरती और उसके बाद में असेंसीलता की वरती ने आज परिवार जो नुकलियर होती जा रही है और नुकलियर होने की वज़े से वो कई दुख भी भुगतती है क्योंकि जॉइंट फैमिली के अंदर जो है वो संतुलन हो जाता था एड़जस्टमेंट हो जाता था एक गाड़ी के अंदर चाहा फोर विलर और टू वेलर शॉकर लगे होते है तो वो शॉक एब्जॉर्बर का काम करती है तो हमारे जो हमारी जॉइंट फैमिली थी उसमें शॉक एब्जॉर्श रोता हमारा दुख बट जाता था कईयों के बीच में आदमी दुखी होता ही नहीं था क्यों कि सभी अपना-पना काम करते थी और प्रेम प्रेम बढ़ और उसके लक्षण वो देखता था, तो वो समाज के अन्दर वैसा समझता था, कि घर के अंदर जब घर में अच्छी ट्रेनिंग मिल जाती तो अटोमेटिकली समाज में हम ट्रेंड होते ही हैं, हम हमारी बच्चे की प्रतम पार्ट साला माँ कही जाती है, माँ अपने बच्चे को अगर अच्छे संसकार देती है कि बड़ों के साथ विने करो बड़ों के साथ कुतर्क नहीं करना गुरू के साथ कुतर्क नहीं करना विने रखना और उसके साथ समय पर उठना समय पर पढ़ाई कारी है समय पर करना और उसके साथ जीवन शेली को अच्छा रखना ऐसे अच्छे अच्छे संसकार जब घरों में दिये जाते हैं तो निश्चित रूप से वह बच्चा वह व्यक्ति जो है जब समाज के अंदर जाएगा जब किसी भी ओध्यों की प्रतिस्टान में जाएगा या किसी भी सरकारी ओफिस में जाएगा या खुद के ओफिस में जाएगा तो सब को मित्रवत समझेगा अपने जितने भी वो फैमिली गिनेगा सबसे बड़ी बात है कि जो व्यक्ति फैमिली में अच्छा जीवन जीता है फैमिली में सुखी रहता है वो अपने अपने ओध्यों की प्रतिस्टान को एक फैमिली समझता है इसलिए हम कहते हैं कि हमारा इस ओर्णाइजेशन is as good as our family as good as our family जब हम family की बात करते हैं तो आत्मियत आती है प्रेम बढ़ता है क्योंकि प्रेम परिवार के अंदर ही सिखाय जाता है और यह हमारी परियोक्षाला जो है हमारा घर होता है हमारा परिवार होता है वहाई से सीखते हैं इसलिए भाई और बैनों दर्शक गंड ये सब चीज़ें कहां से आएगी ये आने के लिए हमारा द्यान एक ऐसा शशक्त और ऐसा एक इमिज्जेट माद्यम है कि हम इसमें दीरे दीरे एंट्री लेने लग जाएंगे तो हमारे बीतर के रशायन, हमारी सोचने की प्रिकिरिय हमारी नेगेटिव इगिटी का खतम होना और हमारा स्वांस का इससे रहना, हमारे सरीर का नियंत रहना, कंट्रोल रहना, सारी चीज़ें आटोमेटिकली हो जाएगी, ध्यान के माद्यम से संतुलन होते ही वह ऐसा व्यक्ति, एक आइडियल व्यक्ति हो जाएगा, एक रोल म मॉडल हो जाएगा, इसलिए भाई और बैनों, दर्शक गण, आज सबसे बड़ी आफशकता है, हमें मेडिटेशन कराना चाहिए, घर में मेडिटेशन कराना चाहिए, स्कूल में मेडिटेशन कराना चाहिए, कॉलेजेस में कराना चाहिए, उनिवर्सिटीज में कराना चा होते हैं जगत का कल्यान हो और आप सभी का जीवन मंगल मैं हो सरवे बहुंतु सुख हो सभी को आनंद हो सभी को शांती मिले और सब को स्मृद्धी मिले सब को स्वास्ति मिले आपका जीवन मंगल मैं हो आनंद मैं हो सुख मैं हो धरम मैं हो आपको बहुत बहुत शुब कामन मंगल महां